मेहर आशाकार्यकरताओं द्वारा भूख हरताल किये जाने पर कई महिला आशाकार्यकरताओं की तबियत खराब हुई जिनकी सुध लेने कोई नहीं पहुंचा हताश होकर आशाकार्यकरताओं ने यूथ कॉंग्रेस के प्रदेश सचिब वसीधी जिले के प्रभारी श्री ब्रिजेंद शर्मा छोटु भहिया से फोन में चर्चा की जिनकी मदद के लिए ब्रिजेंद शर्मा छोटु भहिया वमेहर युवा कॉंग्रेस विधान सभा अध्यक्ष शर्मा लल्ला धरना प्रदर्शन स्थल पर पहुंचे और आशाकार्यकरताओं के समर्थन पर मैदान में उत्रे और उनके साथ हो अत्याचार को लेकर के सरकार को घेरा और प्रशासनेक अधिकारियों से रूबरू हुए बीमार आशाकार्यकरता अस्पताल के चौखट पर पड़ी थी लेकिन उनकी कोई सुद लेने को तैयार नहीं था। ब्रजेंदर शर्मा छोटू भाईया के धरना स्थल पर पहुंचते ही प्रशासनेक अधिकारियों के कान खड़े हुए और आनन फानन में सभी आशाकार्यकरताओं को अस्पताल में भरती करा कर उपचार श लेंदर शर्मा घचते ही खाला सुछ लेकिस के धाहँ धाहँ जो भाईयार शर्मा फ्र भाईयार झाहँ दावता कर नहीं भाईयारा किसक उनकी के अधुछ उनकी कर रभे लेविता किस्कenin अधिके », तो भाईयार कि आम अपना दिकार मांगते हैं, तरहीं किस्ते ही कि मांगते हैं मामा नहीं कसाई है, दस का शुत्रा भाई है मुवे नहीं शिंकारी है, अपारत की नारी है मुवे नहीं शिंकारी है, अपारत की नारी है अभी करो अपार्मा में करो अभी करो अपार्मा में करो अभी अरो अभी नारी है मुवे नहीं शिंकारी है एक दो ती चाँ अपार्मा में करो अज आसाकार करता यहां पे बैटी हुई है धरने बे अंदोलन में और जो करोना काल में देव दूत बनके सब लोगों की इन्होंने सेवा की अपूरे तन मन से सेवा की उनकी स्थितिया जैसी है कि ये साथ-साथ लोग बीमार यहां पे पड़े हुए हैं इनको देखने वाला कोई नहीं है उपचार करने वाला कोई नहीं है ये लोग सिर्फ अ 2000 में हमारा घर नहीं चल पा रहा है अपना वेतन बढ़ाने के लिए पर्मनेंट करने के लिए एकदम जैज मांग है इसके पात जूद भी सरकार के कानों जू नहीं रेंग रही है सरकार वापस से चाह रही है कि इन लोगों कैसे भी करके धरना खतम हो जाए ठीक है ये उठ जाए यहां तक कि सासन प्रसासन कोई भी इनकी मदद नहीं कर रहा है और डॉक्तर से अगर पात हो रही है कि यहां पे आके जहां पे धरना इस तले यहां पे उपचार करें तो उपचार भी करने के लिए तयार नहीं है और बोल रहे हैं कि अस्पताल जाए वहां पे अगर उप्चार होता है फिर वापस से धरने पे आएंगे तो धरने पे नहीं आने दिया जाएगा तो कहीं न कहीं बहुत जाती हो रहे है इन लोगों के साथ और सरकार को इनकी मदद करनी चाहिए यह मरने की कगार पे हैं यहां तक कि ऐसी स्थिती हो गई है इन लोगों की कि हमें ह सरकार से, कलेक्टर सहाग से, कि इनकी मदद की जाए, इनका उपचार यहीं धर्ना इस्थल पे किया जाए, नहीं तो यूवक कॉंग्रेस के माध्धन से पूक्र आंदूलन किया जाएगा, जिसकी समपूर जवाबदारी सरकार की होगी सासर के सासर.